Welcome दोस्तों, आपके अपने YouTube channel में आपका स्वागत है। Practical motivation, practice से मोटिवेशन। दोस्तों, अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आपके, मेरे, हम सब के अंदर एक जायंट छुपा है, एक ऐसा जायंट जो कि जो चाहे वो पा सकता है, जो चाहे वो कर सकता है, तो क्या आप यकीन करोगे? वेल, एज पर ऑथर हम सब में वो जायंट होता ही है, बट प्रॉब्लम यह है कि उस जायंट को बहुत ही बुरी लत है सोने की। वो बस सोता रहता है और वो तब तक नहीं जागता जब तक हम उसे जगाने की ट्राई ना करें। उस जायंट को कैसे जगाते हैं और अपनी लाइफ के हर एक गोल्स को कैसे अचीव करें और कैसे ऑथर ने स्पेसिफिक स्टेप्स लेके स्पेसिफिक टेक्निक्स का यूज़ करके अपने अंदर के उस जायंट को जगाया, ये मैं आपको आज बताऊंगा। So let's start. Number 1, decision. आप मानो या ना मानो, बट आज तक आपकी लाइफ में जो भी हुआ, आपने जो भी अचीव किया या जहां पर भी आप फेल हुए, उन सब एक्सपीरियंसेस के लिए एक ही चीज़ जिम्मेदार है और वो चीज़ है आपके अपने डिसीजन। अगर आप अपने डिसीजंस से आज तक अपनी लाइफ को ड्राइव कर रहे थे, वो भी इस ट्रूथ को जाने बिना, तो सोचो आज तो आपने इस सच को जान लिया है। क्या अब से आप अपनी लाइफ में इफेक्टिव डिसीजंस लेके अपनी लाइफ को आप जैसी चाहते हो वैसी नहीं बना सकते क्या? कई बार एक सही डिसीजन रिपल इफेक्ट करता है, जिससे कि फिर आपकी लाइफ में कई सारे अच्छे अच्छे चेंजेस भी आने लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सुबह उठ के एक्सरसाइज करने का डिसीजन, इसी डिसीजन के साथ आपके पास सुबह में एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, जिससे आप अपनी किसी हॉबी को कल्टीवेट करने में भी यूज़ कर सकोगे। शायद एक्सरसाइज करने के साथ आप मेडिटेशन की भी हैबिट को एक्सरसाइज करोगे। मे बी जल्दी उठने की वजह से आप अपनी फैमिली को टाइम भी दे पाओगे। लाइफ में किसी भी टाइम पर किसी भी पर्सन के लिए इन तीन डिसीजंस को लेना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। Number 1, decision about what to focus on. For example, positivity पे फोकस करूँ या फिर नेगेटिविटी पे, इस फेलियर को एज अ लर्निंग एक्सपीरियंस लूँ या फिर देवदास बन जाऊँ। Number 2, what things mean to you. हम हमारे साथ हो रहे हर एक इंस्टेंस को मीनिंग देते हैं, फिर वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव। सपोज एक आदमी बोलता है कि आज मैं फेल हुआ क्योंकि मेरे पापा और मॉम साथ में नहीं रहते थे, मेरी देखभाल अच्छे से नहीं की, मेरा बचपन बिगाड़ा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वहीं दूसरा पर्सन जो कि सक्सेसफुल हुआ है वो यही रीज़न देता है उसकी success के लिए। सो आप भी ये बात हमेशा याद रखें that we give meaning to the things.
Number 3, decision about what to do. For example, इस खाली समय में सोते रहे या फिर अपनी पर्सनालिटी पे वर्क करें, आज के इस प्रेजेंट मोमेंट पे आगे बढ़ने के बारे में सोचें या फिर लेजी बन के लैपटॉप पे मूवीज़ देखनी है और फेसबुक पर सर्फिंग करना है। देखो, डिसीजन तो हम सब लेते हैं, बट हमें डिसीजन और विशफुल थिंकिंग में डिफरेंस को समझना पड़ेगा। मुझे कल से बॉडी बनानी है, बट दूसरा दिन आते ही हम उस डिसीजन पे वर्क नहीं करते हैं। डिसीजन के बाद आता है एक्शन। आपने जो डिसीजन लिया है उस डिसीजन को इफेक्टिवली अचीव करने के लिए जो भी करना पड़े उस पर तुरंत प्रभाव से काम में लग जाना। भले ही बेबी स्टेप्स लो, भले ही एक दिन में सिर्फ एक पुशअप करो, बट शुरू करना उस डिसीजन की दिशा में, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Number 2, pain and pleasure principle. Life में आप और मैं कई बार ये देखते हैं और एक्सपीरियंस भी करते हैं कि हमें पता होता है कि हमें किसी भी टाइम पर क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, बट हम हर बार इसका उल्टा ही कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम सबको पता है कि सिगरेट किसी भी पर्सन के लिए कितनी बुरी चीज़ है, फिर भी लोग सिगरेट पीते ही है। शराब, सिगरेट, पॉर्न देखना एक्सेट्रा हम सबको पता है कि हमारे लिए बुरा है, बट फिर भी हम वो चीज़ें करते हैं। क्यों करते हैं हम ऐसा? ऑथर के शब्दों में हम कोई भी चीज़ या डिसीजन या एक्शन दो वजह से करते हैं या फिर नहीं करते हैं। Number 1, to gain pleasure. Number 2, to avoid pain. Cigarette पीने वाले पर्सन ने अपने माइंड में कहीं ना कहीं सिगरेट को प्लेजर से लिंक कर दिया है, जिससे उसका माइंड उसे बार बार लगातार सिगरेट पीने के लिए मजबूर कर ही देता है। वैसे ही हम डेली जिमिंग से जल्दी दूर क्यों चले जाते हैं? क्योंकि हमने जिमिंग को लिंक किया है पेन से, और इसीलिए हम जिमिंग में स्टार्टिंग के दिनों में ही टिक नहीं पाते। गीता में भी भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि मन चंचल है और ये चंचल मन राग और द्वेष यानी कि पेन एंड प्लेजर की कश्मकश में हमेशा रहता है। अब हमें इस ट्रिपल पी यानी कि पेन एंड प्लेजर प्रिंसिपल का यूज़ करके अपनी लाइफ को चेंज करना सीखना है। हमें क्या करना है कि हमें जो अच्छी आदतें हैं या जो अच्छी हैबिट्स है उसके साथ लिंक करना है मासिव प्लेजर को। फॉर एग्जाम्पल, जिमिंग करने से क्या क्या फ़ायदे होंगे शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में। बॉडी हेल्दी रहेगी, माइंड शार्प होगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, अट्रैक्टिव लगोगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जो बुरी आदतें हैं उसको आप लिंक करो मासिव पेन के साथ। फॉर एग्जाम्पल, इस सिगरेट के धुएं के साथ आप लिंक करो उसके लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस को, जैसे कि इसकी वजह से आपको क्या क्या नुकसान हो सकता है। शायद आपको जानलेवा कैंसर हो सकता है, आप मर सकते हो, आपकी फैमिली लाइफ डिस्ट्रॉय हो सकती है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा।
होगा ये कि आपका माइंड ऑटोमेटिकली धीरे धीरे उन सब बुरी आदतों से दूर चला जाएगा और अच्छी आदतों को अपना लेगा। तो ये थी awaken the giant within by Tony Robbins की बुक्स के मेन आइडियाज़। यहाँ वीडियो बहुत लंबा हो जाता, इसलिए मैंने सिर्फ कुछ ही आइडियाज़ को एक्सप्लेन किया है और आपको मैं क्लियर कर दूँ कि ये आइडियाज़ के अलावा भी उस बुक के अंदर बहुत सारे life changing ideas and practical tools है, इसलिए मैं ये बुक आपको रीड करने के लिए रेकमेंड करना चाहूँगा। It can be your life changing experience. Like कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। मैं ऐसे ही काम के टॉपिक्स लाता रहूँगा। Practical motivation, practice से मोटिवेशन।